तो दोस्तो इतना तो यार आपको भी पता है अगर आपको बोड़ीक्शाम में फूल में फूल नमबर चाहिए हर चीज पे तो आपको कुछ ना कुछ ट्रिक लगा के लिखना होगा ठीक है तो एकदम मस तरीके से आज हम आपको बताएंगे गद्यांस को कैसे आप बोड़ीक गद्यांस को हम लोग हल करने वाले ठीक है जिसकी एकद्यांस में आने की पूरे पूरी चांसेज पढ़ सकते हो मुझे मानव जाती की दुर्दम निर्ममधारा के हजारों वर्सों का रूप साथ दिखाई दे रहा है ये गद्यांस जो एकदम वाइरल गद्यांस है और हर स से सॉल करना है और एक्जामन से फुल फुल नंबर लेने ठीक है त्यार भाई प्लीज वीडियो को सुरू सिरे कर आकरी तक चरूर देखना ठीक है तो ये सिंपल गद्यांस पढ़ लो इतना वारल वाला गद्यांस है कह रहा है मुझे मानो जाती की दुर्दम निर्ममधार के हजारों वर्सों का रूप साब दिखाई दे रहा है मनुष्य की जीवनी सक्ति बड़ी दिर्मम है ठीक है वस अब्यता और संस्कति के व्रथा मोहों को रौनती चली आ रही है ना जाने कितने धर्माचारों विश्वासों उस्सवों और व्रतों को धोती बातिया जीवन का रूप है ठीक है मला हमारे सामने समाच का आज जो रूप है वरना जाने कितने ग्रहाण और त्याग का रूप है देश और जाती की विसुद संस्क्रति केवल बात की बात है सब कुछ में मिलावाड़ा सब कुछ आविसुद है सुद है केवल मनुष्य की दुरुदम जी पार्ट का है तो अगर आपने पढ़ा है इस गद्यास को तो आपको पता होगा ठीक है यह आपकी किस पार्ट से लिए गया है यह असोक का फूल रामक पार्ट से लिए गया है कि मुझे मानव जाती की दुर्दम निर्ममधारा के हजारों वर्सों का रूप साब दिखाए दे तो देखो आप गद्यास को तभी अर पहचान पाओगे कि यह किस पार्ट का है जब आप उस गद्यास का जो पार्ट है उसको अच्छे से एक दो बर पढ़े होगे ठीक है तो इसलिए आप क्या करो आप सारे जितने भी आपके हिंदी में पार्ट है सब को एक एक दो दो बार अच्छे से पढ़ लो जिससे आप पहचान पाया करो कि ये कौन से पार्ट का लिया गया है तो ये जो आपका है ये किस पार्ट का है असोक के फूल का और इसके लिखा कौन है आचारे हजारी प्रस ठीक है तो देख सकते हैं इस गद्यास के नीचे पाँच प्रस्द दी जाते हैं पाचों प्रस्द दो दो नमबर के होते हैं जिन से आपको दो पंचे दस नमबर मिलने हैं ठीक है तो आप यह जो गद्यास आता है इस गद्यास को आपको हल कैसे करने हैं देखो पहला आपको लिखना है तो चलो बताते है yapıyor सबसे पहले संक्या ऍससे पढ़ेगी 3 क्योंकि मतभत थाइगी आपको यह दो चाइनल पर सब्कूर्ण कर लो मस्त हो सकेart ठीक एंट यह इस करार एकर उसका वीडियो देख लेना यह जो प्रसोत Dude ster 3 है और यह तीन है तो हमने यह पर संख्या 3 आप क्या होगा सबसे पहले आपको यह पर संकीत लिखना है संकीत में क्या लिखना है आप जैसे ये गद्धियांस आप लिख रहे हो तो पहले इसका शुरुआति अच्छत है लिखो जो आप देखो संकेत लिखने के बाद आप यहाँ पर आपको पहले नंबर उत्तर देना है तो यहाँ संदर्म लिखना है ठीक है क्योंकि संदर्म में आपका सब कुछ आ जाता है देखो एक चीछ जान लो जब एक जामनर को अच्छा लगे का कॉपी तुरंट आपको खुसो के नंबर पूरे दे जाएगा ठीक है आप इस टैफ से संदर्म लिखना है कि प्रस्तुत गद्यास हमा प्रका ग्याना में लेखक का ग्याना में और संदर्म से लिखा रहेगा तो पूरे नंबर वो देखे जाएगा ठीक है तो इस टैफ से उत्तर नंबर का को आपको सौल करना है फिर खा नंबर पे रेखांकी तंसकी व्याक्या कीजिए जितने में रेखा की चुई देख लो तो देख सकते हो आप यहाँ पर से पड़ा उत्तर नंबर खा पहला तो उत्तर का आपका सौल हो गया यहाँ से पड़ा उत्तर नंबर खा रेखांकी तंसकी व्याक्या आप देखो यह आपका गध्यांस इस गध्यांस पर क्या कहा है लेखक ने वही चीज बताना है तो हमन कहता ना हजारों वर्सों का रूप साब दिखाई दे रहा है तो बदला जो पुराना इतिहास बीचुका वो लेखा कहते हैं कि प्रस्तुत गध्यांस में लेखा कहते हैं कि मुझे मानो जाति के जिसमें बंधनों से बंधी हुई है और यही हमारी सब्वेताव सल्सक्रप के कार एंगे को रौनते हुए आगे बढ़ी चली जा रही है ठीक है आच्रडो, व्रतो, त्योहारों को अपने अंदर समाहित किये हुए बढ़ रही है इस टाइफ से आपको व्याख्या कर दी मतलब यह जो दो लाइन है इनी दो लाइनों को आपको आर्च से लिख रहा है खा नंबर पे रेखां किता इसकी व्याख्या होगी ठीक है इसी टाइफ से पूरा करना है आप गा नंबर देखो लेखक ने मनुस की जीविसा को किस रूप में प्रस्तुत किया है तो यह पढ़ो पहले जीविसा है कहां देख सकते हो क्यों कि कहा गया यह क्या है सुध है और किस तरह गंगा की तरह ठीक है यह गंगा की तरह सुध है तो वही चीज़ हमने लिख दिया कि लेखक ने मनुस की जीविसा को बंदन रहित और गंगा की तरह पवित्र बताया है इसी टाइफ से आपको लिखना है तो अभी तो तीन प्रस्ट होगे अभी आपको आगे भी बताएंगे का नंबर हो गया खा नंबर गा नंबर ठीक है आप खुद देख सकतो इस टाइफ से यार अगर लिखते हो और यार अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो अपने दोस्तों के साथ सेयर जरूर करना जिससे उनकी तयारी भी मस्त हो सके ठीक है और लाइक भी कर लेना देखो चौता प्रस्ट घा नंबर है कि हमारे सामने आज समाज का सुरूप कैसा है हमारे सामने आज समाज का सुरूप कैसा है तो देखो यही परस्ट आपको धोड़ना है यहाँ पर लिखा है हमारे सामने समाज का जो सुरूप है वह ना जाने कितने ग्रहाण और त्याग का रूप है यही से आपको लिख देना है हमारे सामने समाज का जो रूप है वा ना जाने कितने ग्रहाड और त्याग का रूप है तो वही चीन हमने लिख दिया हमारे सामने समाज का जो रूप है वा ना जाने कितने ग्रहाड और त्याग का रूप है उत्तर नमबर घा लिका और इसका उत्तर पूरा लिख दिया ठीक है तो ये घा नमबर उत्तर हो गया अब अंगा नमबर है दुर्दम और अनाहत सब्दों का अर्थ लिखिए यहां पर जहां पर दुर्दम आया जैसे अनाहत का पर आया यह अनाहत आया ठीक है यह देखो अनाहत आया यहां पर दुर तो पाचो उत्तर आपको दिखा दिये हैं ठीक है देख सकते हूं इनको तैयार चरूर कर लेना ठीक है तो यह वीडियो अच्छ लगाओ तो लाइक कर लेना भाईया और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना